नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ तान्या सिंह। क्या बिहार की राजनीति में एक नया मोड़ आने वाला है? क्या 2025 का चुनावी सफर बिहार के लिए कुछ नया लेकर आएगा? 28 अक्टूबर को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एनडीए नेताओं के साथ बैठक की, जहां उन्होंने 2025 में 225 सीटों का टारगेट सेट करके एक नया राजनीतिक टास्क सौंपा है। इस घोषणा के बाद यह साफ हो गया कि फिलहाल बिहार में बीजेपी के लिए मुख्यमंत्री पद की राह मुश्किल है और आगामी चुनाव में भी एनडीए का नेतृत्व नीतीश कुमार ही करेंगे। यह संकेत है कि नीतीश कुमार की राजनीतिक पकड़ अब भी मजबूत बनी हुई है और एनडीए गठबंधन का केंद्र बिंदु बने रहेंगे। इस बैठक के बाद एक नई खबर सामने आई है। जी हां, बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा दीपावली के बाद पटना आ रहे हैं। ऐसा बताया जा रहा है कि वह बिहार के इस विशेष पर्व छठ पूजा पर सूर्यदेव से आशीर्वाद लेने पहुंचेंगे। उनकी यात्रा 7 नवंबर को शाम 3 बजे होगी, जहां वह पटना के गंगा घाट पर छठ व्रतियों को अर्घ्य देंगे। इस दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी उनके साथ मौजूद रहेंगे। यह महत्वपूर्ण है क्योंकि दोनों नेताओं का एक साथ घाटों पर छठ पूजा में शामिल होना विपक्ष को एनडीए की एकता का स्पष्ट संदेश देने का एक प्रयास माना जा रहा है। दोनों नेता स्टीमर से गंगा घाटों का दृश्य भी देखेंगे, जो एक राजनीतिक एकता का प्रतीक बन सकता है। जेपी नड्डा का बिहार से जुड़ना सिर्फ इस यात्रा तक सीमित नहीं है। पटना उनका जन्म स्थान और कर्मभूमि है, जहां उन्होंने अपने राजनीतिक जीवन की शुरुआत की थी। पटना कॉलेज से पढ़ाई कर चुके नड्डा का बिहार के प्रति एक खास लगाव है। यह लगाव शायद ही किसी से छिपा हो और यही कारण है कि उनके पटना आगमन की खबर मात्र से ही बीजेपी कार्यकर्ताओं में नया जोश और ऊर्जा का संचार हो गया है। कार्यकर्ता अभी से उनके स्वागत की तैयारियों में जुट गए हैं, जिससे माहौल में एक नया उत्साह महसूस किया जा रहा है। छठ पूजा बिहार का सबसे प्रमुख पर्व है, जो दीपावली के छह दिन बाद बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। नहाए खाए से शुरू होने वाला यह पर्व सुबह से अर्घ्य के साथ समाप्त हो जाता है। इस पर्व में शामिल होकर जेपी नड्डा बिहार के साथ अपने भावनात्मक जुड़ाव को और भी गहरा कर सकते हैं। इससे इसके अतिरिक्त मुख्यमंत्री आवास पर नीतीश कुमार और जेपी नड्डा की मुलाकात होने की संभावना है, जिससे दोनों नेताओं के बीच राजनीतिक मुद्दों पर भी बातचीत हो सकती है। इसे 2025 के चुनाव से पहले एक मजबूत रणनीतिक चर्चा का हिस्सा माना जा सकता है। जेपी नड्डा की यह यात्रा न सिर्फ एक धार्मिक कर्तव्य है, बल्कि इसे बिहार में बीजेपी के आधार को और मजबूत बनाने का प्रयास भी देखा जा सकता है। यह माना जा रहा है कि एनडीए की एकता को दर्शाने और आगामी चुनाव के लिए एक सकारात्मक संदेश देने के उद्देश्य से नड्डा और नीतीश कुमार का यह साथ आना महत्वपूर्ण हो सकता है। यह देखना दिलचस्प होगा कि क्या इस यात्रा के बाद बिहार की राजनीति में कोई नया बदलाव देखने को मिलेगा या फिर यह सिर्फ एक औपचारिकता की ही साबित हो जाएगी। इस प्रकार नीतीश कुमार द्वारा 2025 का 225 सीटों का टारगेट और उसके बाद जेपी नड्डा का पटना दौरा, दोनों घटनाएं बिहार की राजनीति को एक नई दिशा दे सकती है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए news24। धन्यवाद।